हेलो दोस्तों myself Dileep Garg lecturer civil engineering GPC Karauli. आज हम दोस्तों हमारी सब्जेक्ट जल आपूर्ति एवं स्वच्छता अभियांत्रिकी water supply and sanitary engineering का यूनिट आठ क्वांटिटी ऑफ सीवेज सीवेज की मात्रा के बारे में पढ़ेंगे। दोस्तों, पहली चीज़ आती है कि सीवेज क्या है, क्या किस चीज़ को हम सीवेज कहते हैं। तो हमारे घरों से या इंडस्ट्रीज से या किसी कम्युनिटी से निकला हुआ जो गंदा पानी होता है वो सीवेज कहलाता है। अब गंदा पानी कहाँ कहाँ से आ सकता है? वो हमारे बाथरूम, स्नानागृह, शौचालय से, मूत्रालय से, रसोई घर का गंदा पानी, किसी इंडस्ट्री में फैक्ट्री के फैक्ट्री में किसी चीज़ के प्रोडक्शन के दौरान जो गंदा पानी निकलता है वो सारा कुछ क्या है? सीवेज। अब जो सीवेज है उसको हम हिंदी में वाहित मल भी कहते हैं। क्यों? दूसरे शब्दों में जिस गंदे पानी या ठोस गंदगी में ह्यूमन एक्सक्रेटा मिला हो वह भी क्या कहलाता है? सीवेज। अब इसी की कैटेगरी के बेसिस पे दोस्तों सीवेज को दो कैटेगरी में बांटा जाता है। पहला है घरेलू, दूसरा है नगरीय अपशिष्ट। ठीक है, तो जो पहला है डोमेस्टिक सीवेज, अब वो क्या होता है डोमेस्टिक सीवेज? डोमेस्टिक सीवेज क्या होता है कि घरेलू सीवेज में जो हमारा घरों में जो गंदा पानी होता है, कहाँ का, रसोई घर का, बाथरूमों का या ह्यूमन एक्सक्रेटा, इन सब का जो मिक्स में जो गंदा पानी बनता है वो हमारा कहाँ होता है? डोमेस्टिक सीवेज कहलाता है। अब जो यह सीवेज है जो रिहायशी घर, दफ्तर, शिक्षा संस्थान, इनसे भी प्राप्त किया जा सकता है। जो हमारा घरेलू सीवेज है इसके जो इनिशियल कंपोनेंट है, कहने का मतलब कि ये जो सीवेज है ये कहाँ से किस तरह से बनता है, कहाँ कहाँ से कैसे मिलता है और किस किस चीज़ पे पूरा प्रभाव डालता है, तो उसको बारे में देखते हैं। तो जो पहला कॉन्स्टिट्यूट आता है ऑक्सीजन संबंधी, तो इसका जो प्रारंभिक स्रोत है, जो इसका प्रारंभिक स्रोत है वो है हमारा कार्बनिक पदार्थ। अब ये क्या करता है ऑक्सीजन संबंधी सीवेज, ये आपके पानी की जो डिजॉल्व ऑक्सीजन है उसको कंज्यूम करता है, उसके लेवल को कम कर देता है। इससे क्या प्रभाव पड़ता है कि जो जलीय जीव जंतु हैं उनके श्वसन प्रक्रिया में दिक्कत आती है। फिर है आपके एक अनिवार्य कार्बनिक तत्व, तो ये कहाँ से आते हैं? औद्योगिक अपशिष्ट है या घरेलू उत्पाद से। ये भी क्या होते हैं? जलीय जीवों के लिए अपशिष्ट होते हैं। आगे जैसे देखें डिटर्जेंट, जो हमारे घरों में वॉशिंग पाउडर काम में आता है, वॉशिंग पाउडर काम में आता है तो उसका क्या प्रभाव पड़ता है? जो घरेलू वॉशिंग पाउडर है वहाँ से, तो ये जलीय जीवन जीव जंतु है उनके लिए विषैला पदार्थ होता है। और ग्रीस और तेल को हटाने से, जैसे जो जलीय परत होती है उस पर अगर ग्रीस और तेल अगर जम जाए तो उसको हटाने में दिक्कत पैदा करता है। साथ ही साथ में हमारा आता है फॉस्फेट। फॉस्फेट का भी स्रोत क्या है? डिटर्जेंट। ये क्या करता है, जो <clears throat> शैवाल होते हैं, ठीक है, उनके लिए पोषक तत्व की तरह कार्य करता है, ठीक है। यूट्रोफिकेशन एक प्रोसेस होती है, उसमें हेल्प करता है ये बढ़ाने में। तो जैसे खरपतवार होती है हमारी, जो आ, किसी भी जलाशय वगैरह में जो हरी हरी घास सी, तो इन सारी चीज़ों के ग्रोथ में हेल्प करता है। तो ये भी क्या है, श्वसन क्रिया वगैरह में जीव जंतुओं के लिए हानिकारक सिद्ध करती है। साथ में ग्रीस एवं तेल, तो ये ग्रीस और जो तेल है आपका, ये कहाँ से मिलेगा आपको? ये जो घरों में आप खाना बनाते हो, घरों में जो खाना बनाते हो वहाँ से, या किसी भी औद्योगिक अपशिष्ट से, ये क्या करता है, ये जो वाटर सरफेस है उस पर जम जाता है और जीव जंतुओं के श्वसन क्रिया में दिक्कत पैदा करता है। इसी तरह से हमारे पास कई तरह के लवण होते हैं, भारी धातु हैं या कीलेंट हैं, ये सब अपने अपने लेवल पे किसी न किसी चीज़ से प्राप्त होते हैं और एक एडवर्स इफेक्ट हमारे ऊपर डालते हैं। तो ये सारा कुछ एक टेबल में दिया हुआ है। अब क्या होता है, जो भी आपका अपशिष्ट पदार्थ है, ठीक है, तो ये बैक्टीरियल विघटन द्वारा इनका माइक्रो बैक्टीरियल डिकम्पोजिशन होता है। और माइक्रो बैक्टीरियल डिकम्पोजिशन के बाद इन, ये क्या बनाते हैं, ये बनाते हैं आपके नाइट्रेट, फास्फेट, कार्बन डाइऑक्साइड और जल। तो ये इनमें ऑक्सीडेट हो जाते हैं, ये इसमें ऑक्सीकृत हो जाते हैं। अब इन चीज़ों को, इस चीज़ की ऑक्सीजन डिमांड जानने के लिए हम एक टेस्ट करते हैं जिसको बोलते हैं बीओडी परीक्षण, बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड परीक्षण। इस टेस्ट में क्या करते हैं कि 20 डिग्री पर हम 5 से 3 दिन तक जो ये अपशिष्ट है इसको माइक्रोबैक्टीरिया की उपस्थिति में अपघटित कराते हैं, ऑक्सीजन की पर्याप्त मात्रा सप्लाई करते हुए। तो ये माइक्रोबैक्टीरिया इस अपशिष्ट को अपचा इस अपशिष्ट को विघटित करने में जितनी ऑक्सीजन कंज्यूम करता है वही उसकी क्या कहलाती है, बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड, ठीक है। तो ये टेस्ट होता है, आगे देखेंगे हम। इसके बाद जो हमारी नेक्स्ट चीज़ आती है वो आती है हमारा कि भाई जो आपके ये जो घरेलू अपशिष्ट हैं इनका सामान्य प्रभाव क्या है। तो ये क्या करते हैं, जो हमारा पीने का जल है उसको अनुपयोगी बना देते हैं, ठीक। जो सभी अगर जो सीवेज है अगर उसमें पैथोजन है, मतलब बैक्टीरिया है, जो रोग विषाणु है, वो अगर उत्पन्न है तो क्या करते हैं, कई प्रकार की बीमारियाँ हमें दे देते हैं। साथ ही साथ में जो आपकी घुलित ऑक्सीजन है उसकी भी मात्रा को कम करते हैं, जिससे जल में डीओ का स्तर क्या हो जाता है, कम। और जो आपका एक्वेटिक इकोसिस्टम है, जो जलीय जीव जंतु परिस्थिति है, उनमें ये मृत्यु का कारण बढ़ जाती है। क्यों कारण बढ़ जाती है? क्योंकि इससे ऑक्सीजन की मात्रा क्या हो जाती है हमारी कम। दूसरी अंतिम चीज़ क्या होती है, इसका प्रभाव क्या पड़ता है कि जल अत्यधिक रुचिकर, मतलब देखने में गंदा लगता है और बदबूदार और गंधयुक्त हो जाता है। तो ये जो हमारा घरेलू अपशिष्ट होता है इसका ये प्रभाव पड़ता है।
अब नेक्स्ट चीज़ आती है आपकी इंडस्ट्रियल सीवेज और वेस्ट। अब जो आपके औद्योगिक शालाएँ, उद्योगशालाएँ, वहाँ से जो गंदा पानी निकलता है, जिसमें कई तरह के आपके रसायन मिले हो सकते हैं, मल इत्यादि मिला हो सकता है, कोई और तरह के अपशिष्ट मिले हो सकते हैं, तो ये सारा जो मिक्स होता है, ये सारा जो गंदा पानी होता है, ये क्या कहलाता है, इंडस्ट्रियल सीवेज। अब इंडस्ट्रियल सीवेज एक्चुअली क्या होता है, हमारे जो घरेलू सीवेज होता है इससे बहुत ज़्यादा डिफरेंट होता है। इस कारण इसके ट्रीटमेंट के लिए और घरेलू सीवेज के ट्रीटमेंट के लिए अलग अलग विभिन्न विभिन्न पद्धतियाँ अपनाई जाती हैं, विभिन्न विभिन्न मेथड काम में ले आते हैं। अब जो हमारी बड़ी इकाई है, जैसे औद्योगिक इंडस्ट्रियल जो यूनिट है, उनसे निकलने वाले अपशिष्ट के लक्षण क्या होते हैं, ठीक है, और उनका दुष्प्रभाव क्या होता है, इसके बारे में भी थोड़ा देख लेते हैं। पहली चीज़ आती है उसमें एसिड, अम्ल। अम्ल की क्या खासियत है कि इसका पीएच कम होता है, तो ये क्या करता है, जो मछली और जन, जन जीव अन्य जलीय जीव जंतु हैं, उनकी ग्रोथ पर एडवर्स इफेक्ट डालता है, उनकी ग्रोथ को रोक देता है। जैसे शुगर, अगर घरों में खाने वाली जो चीनी होती है, अगर उसके बारे में देखें तो उसकी क्या होती है, हाई बीओडी और COD, high biological oxygen demand और हाई केमिकल ऑक्सीजन डिमांड। ये क्या करते हैं, दोनों जल में से ऑक्सीजन की मात्रा को डिप्लीट करते रहते हैं, खींचते रहते हैं, खाते रहते हैं। तो इससे क्या होता है, जलीय जीव जंतुओं के शोषण के लिए जो ऑक्सीजन की पर्याप्त मात्रा है वो घटती चली जाती है, ठीक है। नेक्स्ट आता है आपका, जैसे अगर आप देखो कोक और फिनाइल, ठीक है, और तेल निर्माण उद्योग, तो ये क्या करते हैं, जैसे इनके लक्षण क्या है, उच्च नीलम, इसमें हाईली सस्पेंडेड सॉलिड्स होते हैं, अमोनिया होती है, हाइड्रोजन पेरोक्साइड होती है, तो ये क्या करते हैं, टर्बिडिटी को बढ़ाते हैं, गंदलापन बढ़ाते हैं, सूक्ष्म पादपों के लिए अनुपयोग होते हैं, उनकी वृद्धि को रोक देते हैं। फ्लोरा और फोना, जो आपके एक तरह से फ्लोरा और फोना एक क्या है, जो पादप की प्रकृति है, वो पादप की आपके जो जल वनस्पति है उसका एक प्रकार है, तो उसकी वृद्धि को भी क्षति पहुंचाते हैं, ठीक। अब देखो आप, अगर जैसे शराब आदि के उद्योग की बात करें, डिस्टिलरी एंड बियरवेरी, तो उच्च बीओडी और सीओडी उसकी होती है बहुत ज़्यादा, तो वही फिर क्या डीओ की कमी करेंगे, ठीक है, रुचिकर और आपत्तिजनक स्मेल लेके आएंगे, वन्य जीव जंतु और फ्लो, फ्लोरा एंड फोना को क्षति पहुंचाएंगे। तो इस तरह से हमारे पास भिन्न भिन्न प्रकार की इंडस्ट्रियल जो यूनिट हैं उनसे होने वाले प्रभावों के बारे में, जैसे अगर हम बात करें <clears throat> जैसे पेट्रो रसायन उद्योग की भी, तो इसकी भी क्या है, हाईली बीओडी सीओडी अनुपात होता है, हाइड्रोकार्बन्स होते हैं इसमें, फिनॉल इसका तेल, अल्कोहल, ये सारे इसके लक्षण हैं। तो इसमें क्या होता है, वही डीओ में कमी आएगी, पानी पीने के लिए अनुपयुक्त नहीं रहेगा, श्वसन क्रिया में हमें दिक्कत आएगी। तो इस तरह से भिन्न भिन्न प्रकार के यूनिट्स हैं, भिन्न भिन्न प्रकार के उद्योग हैं जो हमारे लिए अनुपयोगी सिद्ध होते हैं, ठीक। अब नेक्स्ट चीज़ आती है आपकी नेक्स्ट चीज आती है जो औद्योगिक जो आपकी जलीय निकाय हैं, इनके परिणाम क्या निकलते हैं। जो यहाँ से जो गंदा पानी आपका निःसृत होता है, जो डिस्चार्ज होता है, उसका क्या प्रभाव पड़ता है? उसका प्रभाव ये पड़ता है कि जो आपके कार्बनिक तत्व हैं वो जलीय निकायों में क्या करते हैं, जो जलीय आपके जैसे तालाब, नदी, नाले, ता, इनमें क्या करते हैं, ऑक्सीजन की मात्रा को कम करते हैं। साथ ही साथ में ये अगर कार्बनिक तत्व है और अकार्बनिक तत्व की बात करें तो ये पीने के पानी को क्या बनाते हैं, अनुपयोगी बनाते हैं, अनवांछित बनाते हैं। हम पी नहीं पाते, उसमें बदबू हो जाती है या किसी प्रकार की दुर्गंध या फिर गंदलापन कुछ भी हो सकता है। अब इसका क्या इफेक्ट पड़ता है, जो औद्योगिक अपशिष्ट है उनके सामान्य प्रभाव क्या है कि औद्योगिक जो उद्योग है इनमें रंगीन पदार्थ होते हैं जैसे डाई, किसी भी कपड़े को रंगने के लिए या किसी और पर्पज के लिए काम में आने वाली डाई, डाई क्या करती है, पानी को देखने में अरुचिकर बनाती है, अनएस्थेटिक बनाती है। दूसरा, पीने में गंदलापन आता है, बदबू आती है। बाह्य अपशिष्ट में अम्ल और क्षार दोनों प्रकार के होते हैं, तो ये क्या है, पानी को क्षारीय और अम्लीय प्रवृत्ति का बनाती है, जो मछली और जल जीवों की वृद्धि पर हानिकारक प्रभाव डालती है। कई विषैले आपके तत्व हो सकते हैं, साइनाइड, फिनॉल और मरकरी वगैरह, इस तरह से ये क्या करते हैं, पानी को विषैले बना देते हैं, बहुत पॉइजनस बना देते हैं। अगर उसमें तेल है तो वो उसकी सतह पर तैरने लग जाएगा। फिर क्या होगा, जो सेल्फ प्यूरिफिकेशन की जो मतलब पानी के द्वारा खुद को प्योर करने की जो प्रक्रिया है वो रुक जाएगी। साथ ही साथ में डीओ की कमी हो जाएगी, जिसलिए श्वास जो जलीय जीव है उनको श्वास लेने में भी कठिनाई होगी। दूसरा अगर बात करें जैसे रासायनिक तत्व अगर हैं तो उनसे क्या होगा, आपके रासायनिक तत्वों से कि जो तैराकी हैं उनको तैरने में दिक्कतें आएगी। लवण की मात्रा अगर ज़्यादा है तो उसको हार्ड बना देती है, कठोर बना देती है। इससे क्या होगा, हमारे लिए जो सफ़ेद सफ़ेद सा पानी में खार जम जाती है वो जमने लग जाएगी, कपड़े धोने में दिक्कत आएगी और जो आपका कास्टिक वगैरह है उसके साथ भी पानी को यूज़ लेने में बहुत प्रॉब्लम आती है। फिर आता है डिस्कशन का टॉपिक। हमारे पास कई तरह के फ्लो होते हैं, जिसमें एक है आपका ड्राई वेदर फ्लो और इक्विवेलेंट फ्लो। अब जो है ड्राई वेदर फ्लो क्या है, जैसे जो सीवर है, अगर उस सीवर में आपका केवल घरेलू और औद्योगिक अपशिष्ट का पानी ही फ्लो हो रहा है, उस सीवर में केवल घरेलू और औद्योगिक अपशिष्ट का पानी अगर फ्लो हो रहा है आपका, तो वो होगा ड्राई वेदर फ्लो, उसमें वर्षा का पानी सम्मिलित नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो इससे क्या होगा, जो अपशिष्ट जल की मात्रा है जो सीवर में शुष्क ऋतु में प्रवाहित होती है, वही क्या कहलाएगी हमारी ड्राई वेदर फ्लो। अब जो भारत में D W F dry weather flow का जो मात्रा मानी गई है वो मानी गई है नब्बे लीटर प्रति व्यक्ति के आसपास, कि भाई प्रति व्यक्ति नब्बे लीटर पानी आपका ड्राई वेदर फ्लो होता है। मतलब जैसे अगर आप सौ लीटर पानी अगर उसकी प्रति व्यक्ति दिन की पूरी कर रहे हो तो उसमें से दस लीटर पानी ही यूज होगा, बाकी का नब्बे लीटर पानी क्या हो जाएगा आपका वेस्ट हो जाएगा। अब जो ड्राई वेदर फ्लो है इसके सोर्स क्या क्या है, जो ड्राई वेदर फ्लो है इसके सोर्स है, पहला है आपका डोमेस्टिक जो वेस्ट वाटर है वो, क्योंकि जो भी जलदाय विभाग है या कहीं से भी जब आपकी घरेलू जल मात्रा की आपूर्ति होती है तो हम क्या करते हैं, उस पूरी जल आपूर्ति को काम में नहीं लेते, उसका कुछ भाग ही हम यूज में लेते हैं और बाकी का कहाँ पहुँच जाता है, सीवर। या हम दूसरी बात बात करें कि जो हमने पानी लिया है वो पूरा का पूरा सीवर में नहीं जाके उसका कुछ भाग ही सीवर में जाता है, बाकी का हम हमारे कार्य में काम लेते हैं, जैसे रसोई घर में, स्नानागृह में, शौचालय, मूत्रालय आदि में। इसी प्रकार से अगर इंडस्ट्रियल वेस्ट की बात करें तो जो इंडस्ट्रीज में किसी भी यूनिट के निर्माण के लिए जितना पानी काम में आ रहा है तो उसका हंड्रेड परसेंट पानी काम में नहीं आता, उसका कुछ पानी ही काम में आता है, बाकी का किसमें हो जाता है, गंदा पानी कन्वर्ट हो जाता है या सीवेज में कन्वर्ट हो जाता है। इसी प्रकार अगर सार्वजनिक स्थानों की बात करें तो वहाँ पर भी जैसे school, cinema, hotel, railway station आदि में भी जो निकलने वाला अपशिष्ट जल होता है वो क्या कहलाता है, ड्राई वेदर फ्लो। ठीक, उसके बाद अगर जैसे ग्राउंड वाटर इन्फिल्ट्रेशन की बात करें, जो भूमिगत जल है उसकी वह मात्रा होती है जो सीवरों में अंतर्स्रावित, जो इन्फिल्ट्रेशन के द्वारा प्रवाहित होती है। अगर आपका जो इन्फिल्ट्रेट, मतलब कहने का क्या मतलब, अगर आपके सीवर का मटेरियल कुछ इस तरह से कि भाई आपका पानी बाहर से अवशोषित कर सके, तो ज़मीन के नीचे सीवर लगे होते हैं तो वो क्या करते हैं, बाहरी पानी को अवशोषित कर लेते हैं और उस पानी में जोड़ लेते हैं। तो इस तरह से जो आपका भूमि का जल अंतर्स्रवण है वो भी आपका ड्राई वेदर फ्लो का एक भाग होता है। अब एक चीज़ आती है आपका वर्षा का जल, कि भाई स्टॉर्म वाटर क्या है आपका। जो वर्षा जल है, वर्षा जल जो वर्षा ऋतु में जल गिरता है वही आपका क्या है, सिंपल स्टॉर्म वाटर। अब इस वाले पानी में आपका जो आपका घरेलू सीवेज और इंडस्ट्रियल सीवेज से निकला हुआ पानी है वो सम्मिलित नहीं हुआ था। हमें इस पानी का क्योर करना होता है, हमें इस पानी की मात्रा का ज्ञान होना ज़रूरी है। क्यों ज़रूरी है? क्योंकि ये पानी क्या है, शहर की निचली बस्तियों में जमा हो गया तो ये क्या करेगा, वहाँ पे विभिन्न प्रकार की परेशानियाँ उत्पन्न करेगा, वाटर लॉगिंग की परेशानी होगी, कई प्रकार की बीमारियाँ उत्पन्न हो सकती हैं जैसे डेंगू, मलेरिया इत्यादि। तो साथ ही साथ में कई बार ये सॉइल में स्वीप करते हुए भवनों को भी खतरा बन सकता है, उनके गिरने का खतरा बन जाता है। तो इसलिए हमें इस पानी का निकासी की अत्यंत आवश्यकता होती है। इस पानी की पृथक्करण के लिए जो प्रणाली है उसको कैसे डेवलप किया जाए, तो इसके लिए हम क्या करते हैं कि वर्षा का कितना जल अनुमानित गिरेगा या कितना जल गिरा है उसके बारे में हम अनुमान लगाना होता है। तो इसके लिए हमारे पास निम्न विधियाँ होती हैं। निम्न विधियाँ क्या हैं, तो जो आपकी पहली है, तो हमारे पास विभिन्न प्रकार के फॉर्मूले हैं, तो उनमें है पहला डिक्कन का फॉर्मूला। तो ये इसमें होता है Q बराबर सी एम की पावर थ्री बाई फोर, यहाँ पे Q हमारा क्या है, डिस्चार्ज, ठीक है। दूसरी चीज़, ये जो फॉर्मूला है हमारा, ये नॉर्थ, अब हमने क्या है इंडिया को जोन वाइज डिवाइड कर दिया इसके लिए। तो जो उत्तरी भारत है उसमें हम अगर डिस्चार्ज की कैलकुलेशन करते हैं तो इस फॉर्मूले से करते हैं, ठीक है। दूसरी बात, अगर हम रीव का फॉर्मूला देखें तो ये हमारा दक्षिणी भारत में काम में आता है, उसके लिए क्यू बराबर सी की पावर सी इंटू एम की पावर टू बाई थ्री काम में लेते हैं। वहीं पे अगर हम बात करें इंग्लिश फॉर्मूले की तो ये होता है क्यू बराबर पच्चीस हज़ार रूट एम। तो ये जो फॉर्मूला है ये वेस्टर्न घाट या मुंबई वाले इलाके में काम में आता है। तो हमारे पास तीन चार तरह के फॉर्मूले हैं, तो इनसे हम भारत के विभिन्न क्षेत्रों के लिए डिस्चार्ज की मात्रा कैलकुलेट कर लेते हैं। अब जो आपका वर्षा का जल है इसको कौन-कौन से फैक्टर इफेक्ट करते हैं, तो इसके बारे में भी हमें ज्ञान होना आवश्यक है कि भाई कौन-कौन से फैक्टर आपके हैं जो इसको अफेक्ट करते हैं। तो पहला है कैचमेंट एरिया। तो कैचमेंट एरिया आपका जो अब्बा क्षेत्र है या जल की मात्रा उसके सीधा समानुपाती होता है। कहने का क्या मतलब है, <clears throat> जो आपका क्यू है, जो आपका क्यू है, क्यू वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है ए की पावर एन। एन यहाँ पे कुछ भी हो सकता है, एन बराबर वन हो सकता है, रूट हो सकता है, वन बाई क्यू हो सकता है, कैसे भी। दूसरी चीज आपका डिपेंड करता है वर्षा की तीव्रता पर, इंटेंसिटी ऑफ रेनफॉल। वर्षा की तीव्रता अगर अधिक होगी तो उस क्षेत्र में होने वाले वर्षा की जल की मात्रा भी क्या होगी, अधिक। नेक्स्ट डिपेंड करता है run off coefficient. Run off coefficient को जनरली कैसे डिनोट करते हैं, तो ये होता है आपका पार इम्परमेबिलिटी कोफिशिएंट, अपारगम गुणांक। तो यह मृदा की पानी सोखने की क्षमता पर निर्भर करता है। अगर आपका पानी सोखने की क्षमता कम है तो रन ऑफ कोफिशिएंट क्या होगा, ज़्यादा ज़्यादा जल आपका ऐसे ही निकल जाएगा, इनफिल्टर नहीं होगा। अब कहने का मतलब अगर आपकी ज़मीन की सतह इम्परमेबल है, अपारगम है, तो पानी अंदर की तरफ कम जाएगा और बाहर ज़्यादा फ्लो होता रहेगा। नेक्स्ट ये डिपेंड करता है आपका, नेक्स्ट डिपेंड करता है time of concentration. Time of concentration क्या है, सांद्रण काल क्या है कि वर्षा आरंभ होने के बाद जो वर्षा का जल है सीवर पाइप तक पहुँचने में कितना समय लगा रहा है वो। और दूसरा होता है एक प्रवेश टाइम। तो जैसे ये क्या होता है, वर्षा क्षेत्र में सबसे दूर स्थित स्थल से सीवर तक पाइप, जो सीवर पाइप है वहाँ तक वर्षा के जल को पहुँचने में लिया गया समय। समझते हैं क्या है दोनों चीज़। मान के चलिए ये आपका कोई क्षेत्र है, ठीक है, ये आपका सीवर है, ठीक, यहाँ पे एक, एक क्षेत्र ये है, एक क्षेत्र ये है, एक ये, एक ये और एक कहीं यहाँ पे है बिल्कुल। तो आपका पानी यहाँ से यहाँ तक पहुँचने में जो टाइम लग रहा है, और एक टाइम लगेगा आपका यहाँ से यहाँ तक आने में, एक सेकेंड, एक टाइम लगेगा यहाँ से यहाँ तक आने में। तो ये तो है कि भाई जो आपका वर्षा आरंभ होने के बाद वर्षा का जल सीवर पाइप तक पहुँचने में कितना समय लग रहा है, तो यहाँ से पहुँच रहा है, यहाँ से भी पहुँच रहा है, तो टोटल टाइम कितना लग रहा है। और एक है कि सबसे दूरस्थ स्थल से सीवर पाइप, दूरस्थ स्थल कौन सा है, ये वाला, यहाँ से कितना टाइम लग रहा है, तो ये वाला जो समय होगा आपका होगा प्रवेश टाइम। और ये पूरा समय जो पानी कंसंट्रेट हो रहा है यहाँ पे आके, वो क्या है आपका टाइम ऑफ कंसंट्रेशन, ये पानी इकट्ठा होने का समय है ये, ठीक।
नेक्स्ट और लास्ट आज के डिस्कशन की चीज़ आती है, हमारे पास विभिन्न प्रकार की वेलोसिटीज होती हैं जो हम देखते हैं सीवरों में स्टडी करते टाइम, सीवर को डिजाइन करते टाइम। पहली होती है सीमांत वेग या लिमिटिंग वेलोसिटी। अब ये क्या है कि जो आपका स्वच्छ पानी होता है, या फिर मैं पहले अगर बात करूँ कि सीवर में सीवेज का वह न्यूनतम स्वयं शोधी वेग या वह न्यूनतम वेग जो कि सेल्फ क्लिंजिंग वेलोसिटी से तो अधिक है और नॉन स्कोरिंग वेलोसिटी से कम है। कहने का क्या मतलब है कि स्वच्छ पानी में क्या होता है, कोई भी ठोस कण नहीं होते, जबकि सीवेज में विभिन्न प्रकार के ठोस कण पाए जाते हैं। अगर वो ठोस कण अगर सीवर के तले में बैठ गए तो वो सीवर को जब पानी बहता है तो उसके साथ चलेंगे रगड़ते हुए, तो वो सीवर को नीचे से क्षति पहुंचाएँगे, उसको स्कोर कर देंगे। तो इसके लिए क्या करते हैं, हम सीवर के पानी का इतना वेग रखते हैं मिनिमम कि वो कण उसमें सस्पेंडेड फॉर्म में रहें और उसमें नीचे नहीं बैठे और उसके साथ ही फ्लो होते रहें। तो वो जो वेलोसिटी होती है वो होती है सीमांत वेग। अब सीमांत वेग में हम देखते हैं जनरली नॉन सिल्टिंग वेलोसिटी। तो जो नॉन सिल्टिंग वेलोसिटी है वह वेलोसिटी की मिनिमम लिमिट होती है जो सीवर में जलीय पादप और उस सॉलिड कण के सस्पेंशन को रोकती है। मतलब जलीय पादपों की वृद्धि नहीं होने देती और उस सस्पेंडेड सॉलिड को उसमें इकट्ठा नहीं होने देती। ठीक है, जनरली जो इसका मान माना जाता है, अनुमानित जो मान होता है वो होता है point four five metre per second से one point five metre per second के बीच में। इसके बाद जो नेक्स्ट हमारे पास डिस्कशन के लिए जो वेलोसिटी आती है वो होती है आपकी सेल्फ क्लिंचिंग वेलोसिटी। क्योंकि सीवरों में निकलने वाले सीवेज में क्या होते हैं, कार्बनिक और अकार्बनिक दोनों जो आपके होते हैं कण मिले होते हैं। अब वो क्या करते हैं कि जब पानी या सीवेज फ्लो होता है सीवर्स में तो वो नीचे बैठ जाते हैं। तो हम क्या करते हैं कि कुछ निश्चित या न्यूनतम वेग उसमें बनाए रखते हैं ताकि वो ठोस कण सीवर में ना बैठे या फिर उसके साथ जो भारी कण है वो बैठ जाए और हल्के कण उसके साथ निकलते हैं और बाद में हम क्लोनिंग के थ्रू उसको क्लीन कर सकें। तो जो जो न्यूनतम वेलोसिटी आती है जो इस सीवर को खुद स्वतः ही साफ करने में हेल्प करती है वो क्या होती है आपकी सेल्फ क्लीनिंग या क्लींजिंग वेलोसिटी। नेक्स्ट जो और आज की लास्ट डिस्कशन आता है वो आता है नॉन स्कोरिंग वेलोसिटी। ये क्या होता है, क्योंकि सीवेज का जो प्रवाह होता है या उसकी जो गति होती है, हम जनरली ये मानते हैं कि उसकी गति सेल्फ क्लीनिंग वेलोसिटी के बराबर होनी चाहिए। क्यों? क्योंकि जो इनवर्ट मटेरियल हैं या जो इनर्ट मटेरियल हैं वो सीवर से ना चिपके ना बैठे उसके नीचे।
अब यदि <coughs> हम इससे थोड़ा सा ऊपरी सीमा पर वेग रखेंगे तो क्या होगा, अगर जो कण नीचे बैठ चुके हैं तो वो सीवर की भीतरी सतह के साथ चिपकते हुए आगे जाएँगे, और ये वेग अगर थोड़ा सा बढ़ता हुआ गया तो उस सीवर के अंदर क्या होता है, टर्बुलेंट इफेक्ट जनरेट हो जाता है। तो वो जो निलंबित कण है वो सीवर पे लगातार घिसते रहेंगे और सीवर को क्षति पहुंचाते रहेंगे। तो हम ये चाहते हैं कि हम सीवर के प्रभाव का वह अधिकतम वेग सीमित कर दें जो इस घर्षण को रोक सकें, तो वो ही या इस घर्षण की प्रक्रिया को कम कर सकें या इस घर्षण की प्रक्रिया को ख़त्म कर दें। तो जिस वेग पर, जिस अधिकतम वेग पर किसी भी प्रकार का कोई घर्षण नहीं होता सीवर के अंदर, तो वही कहलाता है हमारा नॉन स्कोरिंग वेलोसिटी। अब जो नॉन स्कोरिंग वेलोसिटी है वो सीवर में प्रयुक्त होने वाली सामग्री पर भी निर्भर करता है कि सीवर के तले में अधिकतम घर्षण ना हो। तो इस तरह से हम विभिन्न प्रकार के वेलोसिटीज़ को स्टडी कर सकते हैं। आज के लिए दोस्तों थैंक यू।